जय हिंद दोस्तों, 30 अगस्त 2021 यानी कि आज का दिन बहुत ही अच्छा रहा भारतीय एथलीट्स के लिए tokyo paralympic में। आज भारत के एथलीट्स हमको काफ़ी सारे इवेंट्स में दिखे और भारत के काफ़ी सारे एथलीट्स ने आज पदक जीता है tokyo paralympics में। तो चलिए नज़र डालते हैं आज के दिन का भारत का प्रदर्शन कैसा रहा tokyo paralympics में। तो आज के दिन का पहला पदक हमको शूटिंग में मिला, जहां भारत की avanilekhara ने 10 metre air rifle S H one category में गोल्ड मेडल जीता। उन्होंने टोटल स्कोर किया 249.6 और इस स्कोर के साथ उन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया। इसके बाद men's 10 metre air rifle standing S H one category में हमको थोड़ी सी निराशा हाथ लगी, जहां पर भारत के स्वरूप महावीर unhalkar बस एक पोजीशन से पदक से चूक गए। वो चौथे स्थान पर रहे। उनका कुल स्कोर था 203.9, लेकिन थोड़ी सी दूरी के कारण वो एक पदक से चूक गए, पर उन्होंने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया और हमको गर्व है उनके प्रदर्शन पर। इसके बाद आते हैं एथलेटिक्स में, जहां पर men's discus throw F fifty six category में भारत के yogeshkathunia ने हमको सिल्वर मेडल दिलाया। उन्होंने जो बेस्ट थ्रो फेंका था वो था चौवालीस दशमलव अड़तीस मीटर का और इस थ्रो के साथ उन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम कर लिया। इसके बाद आते हैं men's javelin throw F forty six category में, जहां पर भारत के तीन एथलीट्स भाग ले रहे थे और इस जो इवेंट में भारत के दो एथलीट्स पदक जीत पाए। भारत के devendra jhajharia जो कि रेनिंग paralympic चैंपियन थे, उन्होंने सिल्वर मेडल हासिल किया और भारत के sundarsinghgurjar ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। इस इवेंट का जो स्वर्ण पदक था वो श्रीलंका के एथलीट को मिला। और साथ ही भारत के जो तीसरे एथलीट इस इवेंट में भाग ले रहे थे अजीत सिंह, उनको आठवें स्थान से संतुष्ट रहना पड़ा। उन्होंने भी बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन आज उनका दिन उतना अच्छा नहीं रहा और उनको आठवें स्थान से संतुष्ट रहना पड़ा। जहां पर भारत के तीनों एथलीट्स का थ्रो अगर हम देखें तो देवेंद्र ने चौंसठ दशमलव पैंतीस मीटर का, sundarsinghgurjar ने चौंसठ दशमलव शून्य एक मीटर का और अजीत ने छप्पन दशमलव एक पाँच मीटर का थ्रो फेंका था। और यहाँ पर एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, सुबह मैंने इसके बारे में एक वीडियो पोस्ट किया था जहाँ पर काफ़ी सारे कमेंट्स आए हैं। तो काफ़ी लोगों ने कमेंट्स किया है कि श्रीलंका के जो एथलीट थे वो डिसेबल्ड नहीं है और भारत के साथ चीटिंग हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है। paralympic में अगर कोई एथलीट खेल रहा है तो जांच परख होने के बाद ही उनको मौका मिला होगा उनके इवेंट में खेलने का, तो ऐसा कहना उचित नहीं होगा। श्रीलंका के एथलीट ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया है और हमें इस बात को स्वीकार करना चाहिए।
और आखिर में men's javelin throw F sixty four category के इवेंट में भारत के Sumit Antil ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया एक वर्ल्ड रिकॉर्ड थ्रो के साथ। उन्होंने 68.55 मीटर्स का अपना जेवलिन फेंका और इस इवेंट के दौरान उन्होंने खुद ही तीन बार अपना खुद का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और तोड़ा और आखिर में 66.55 मीटर के हाईएस्ट थ्रो के साथ उन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है इस इवेंट में। लेकिन इस इवेंट में भारत के sandeepchaudhary को निराशा हाथ लगी, उनको फोर्थ प्लेस से संतुष्ट रहना पड़ा क्योंकि उनका जो हाईएस्ट थ्रो था वो था 62.20 मीटर्स का। तो हम कह सकते हैं आज का दिन भारत के लिए बहुत ही अच्छा गया। भारत को दो गोल्ड मेडल्स मिले, दो सिल्वर मेडल्स मिले, साथ ही ब्रॉन्ज मेडल भी मिला। हम उम्मीद करते हैं आगे आने वाले दिन भी पैरालंपिक्स में भारत के लिए ऐसे ही अच्छे साबित हो। इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जय हिंद।